आज की ये रेसिपी एक बार ट्राई करना दोस्तों, मन खुश हो जाएगा। और इसके ग्रेवी का जो मसाला मैंने रखे हैं, वो थोड़ा स्पाइसी चटपटा डिलीशियस बनाया है। और एक सीक्रेट भी मैंने रखे हैं तो रेसिपी को एंड तक देखना। इसके लिए मैंने चार बड़े साइज़ का आलू को प्रेशर कुकर में एक सीटी लगा के उबाल लिए थे। अभी इसका छिलका उतार के चार टुकड़ों में काट लिए हैं। अभी इसमें थोड़ा हल्दी और रेड चिली पाउडर मैरिनेट कर लेंगे। अभी कढ़ाई में मैं एक टेबलस्पून तेल डाल दिए हूँ। इसमें आलू को अच्छे से दो मिनट फ्राई कर लेंगे। फ्राई होने के बाद आलू को निकाल लेंगे। अभी ग्रेवी का मसाला रेडी कर लेंगे। इसके लिए मैंने एक बॉल में टू टेबलस्पून जितना दही ले लिए हूँ। अभी थोड़ा हल्दी, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, डेढ़ चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर और आधा चम्मच काला नमक डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको साइड में रख के मैं आगे के प्रोसेस में चली जाती हूँ। उसी कढ़ाई में मैं थोड़ा सा तेल और डाल दूँगी। अभी मैं थोड़ा सा साबुत गरम मसाला, एक इलायची, दो लौंग और एक दालचीनी डाल के थोड़ा साबुत जीरा डाल देंगे। सबको थोड़ा चला लेंगे। अभी थोड़ा सा हींग दे देंगे और यहाँ पे एक बड़े साइज़ का प्याज मैं छोटा छोटा काट के रखे थे उसको भी दे देंगे। अच्छे से एक बार सबको चला लेंगे। एक हरी मिर्च काट के रखे थे वो दे देंगे और आधा चम्मच घिसा हुआ अदरक काट के रखे थे वो भी दे देंगे। दो मिनट मीडियम फ्लेम में सबको अच्छे से एक बार चला लेंगे। अभी इसमें थोड़ा सा मैं एक चम्मच जितना सादा नमक दे दूँगी, इससे हमारा प्याज अच्छे से जल्दी पक जाएगा। अभी जो ग्रेवी का मसाला मैंने रेडी करके रखे थे वो भी इसमें डाल देंगे। दोस्तों इस टाइम गैस का फ्लेम एकदम लो पे रखना है, नहीं तो हमारा जो दही है वो फट भी जा सकता है। धीमी धीमी आंच में इसको चलाते जाना है। अभी मैं आधा चम्मच चीनी दे दूंगी, इससे हमारा दही फटेगा भी नहीं और तले में चिपकेगा भी नहीं। इसके बाद पहले जो आलू फ्राई करके रखे थे वो भी इसके अंदर दे देंगे और मसाले के साथ अच्छे से आलू को चला के भून लेंगे। अभी यहाँ पे मैं जो सीक्रेट मसाला ऐड कर रही हूँ वो है आधा चम्मच चाट मसाला। इससे हमारे ग्रेवी में मसाले में बहुत अच्छे से स्लाइट खटास आ जाएगा। सबको अच्छे से मिला के एक कप जितना मैं पानी दे दूंगी, फिर से सबको अच्छे से मिला देंगे और मीडियम फ्लेम में थोड़ा सा पका लेंगे ढक के दो मिनट तक। दो मिनट बाद देखो मेरा सब्ज़ी का तेल एकदम ऊपर आ गया है, इसका मतलब मेरा सब्ज़ी एकदम परफेक्ट रेडी हो गया है। अभी मैं थोड़ा सा गरम मसाला दे दूंगी और थोड़ा सा कस्तूरी मेथी को हाथ में क्रश करके दे दूंगी। अच्छे से सबको मिला के गैस का फ्लेम ऑफ करके इसको प्लेटिंग कर लेंगे। दोस्तों ये दही आलू की रेसिपी अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ बिना सब्सक्राइब किए मत जाना दोस्तों मेरे चैनल को। फिर मिलेंगे।